महराज के पूर्ग्री मंतरी अनिल देश्मुक और मुंबई के पूर पूलिस कमिशनर परमीर सिंग को लेकर एक अपडेट आ रही है जैसा कि आप सबको पता है पिछले काफी टाइम से जो ED की टीम है वो लगातार अपनी तरफ से कारवाई कर रही है कभी अनिल देश्मुक के ऊपर कभी अनिल देश्मुक के बेटे के ऊपर तो कभी उनके पीए के ऊपर लगातार उनकी तरफ से किसी न किसी को समन किया जा रहा है और इनी सब चीजों के बीच में ED की टीम द्वारा परमीर सिंग को भी समन किया गया वो भी अनिल देश्मुक के इनसे पूश्ताज किया इनको गरिपतार करने के बाद जब उनसे कई बड़े खुड़ासे किये गए उसके बाद जो है ED ने समन किया था वो भी परमीर सिंग को अब इन ही सब चीजों को देखते हुए परमीर सिंग की तरफ से एक reply आया है जहाँ पर इंडिया टूडे की तरफ से अभी जो news छपी है जिसमें बताया जा रहा है सोर्सोर से update मिली है जिसमें confirm किया गया है कि जो परमीर सिंग है उन्होंने reply किया है और बोला है कि मैं ED office आने के लिए ready हूँ मतलब मुझे कोई problem नहीं है लेकिन अभी मेरी जैसा कि कुछ दिन पहले भी पता चला था कि जो परमीर सिंग है उनकी कुछ health से related कुछ ईशू है उनकी कोई surgery हुई है और वो चंडिगर हॉस्पिटल में है तो वो अपनी leave बढ़ाने के लिए महराज गवर्मेंट को एक later लि time दिया जाए जिसके बाद वो ED office आएंगे और कहीं न कहीं जो भी उनसे बयान लेना चाह रही है जो भी उनसे पूस्ताज करना चाह रही है उसमें वो पूरी तरह से corporate करेंगे आपको बता दूं कि यह परमीर सिंग का जो बयान है वो बहुत ही जादा माइने रखता है क्यो है 100 करोन रुपए की वसूली करता था जिसमें पहली बार जो किसी के दौरा खुलासा किया गया था तो वो है परमीर सिंग और उनहीं के कहने पर उनहीं के दौरा request करने के बाद धिरे धिरे यह case इतना तेजिस बढ़ा कि इसमें CVI और ED दो के दोनों टीमें जो है आज चान होगे उनके बेटे भी सुक्प्रेम कोट पहुचके ED के खिलाब लेकिन वहीं जब बात की जाए परमीर सिंग की तो परमीर सिंग जो है ED से भागने के बजाए वो ED को सपोर्ट कर रहे हैं जो कहीं न कहीं से अनिल देश्मुक को जटका जरूर लगा होगा आपका क्या opinion है आप परमीर सिंग के द्वारा इस बड़ी रिपलाई पर आप बना opinion कमेंट बॉक्स में बता है और वीडियो को जाश जाता से एर करें